या को कैसे मिला था घर के पास बारिश में मर रहा था ना कल डोक्टर ने बड़ा ठीक कर दिया था फिर सुबा वैसे ने पंजे पिछला पंजा देके ना कुछ अंदाजा नहीं अभी लेकिन हाँ इन्होंने ट्रीटमेंट इसकी कराई थी सूचर वगर अलगवा दिये थे ल इसके शुरू है वहाँ बे ओपन में रहता है तो ऐसे में तो गहाँ अबहर नहीं पाएगा इसलिए जब तक इसका गहाँ नहीं ठीक हो जाता तब तक हमारे पास ही रहेगा सुबैसे संजू, भाई साब, बेटी जी तीनों की थोड़ी सी तबेट डाउन चल रही है वेदर के विजए से भी हो सकता है थोड़ा बहुत संजू का तो ब्लोट नजर आ रहा है जो कि शाएद इसने कुछ गलत खा लिया होगा कि पाकि भाई साब को एंपरेचर वाफी हमने उसको अच्छे से अंदर सेटल कर दिया है काउशट में अच्छी सी बेडिंग दे दी है और स्वेटर अगरा पिना दिया है तुरस्टी यह क्या है हमारे 4 लग सब्सक्राइबर और बहुत जल्दी तो मैं ट्रैक रक्रियू तक कि जैसे चार लग होते है मैं रॉबिन जब आता जाए तो जब आता जाए तो प्रमारा इसा हो ना कि हम इसके लिए तोड़ा बहुत अभी जैसे थोड़े खाली भी है और जगा हम लोग थोड़ी बात मैनेज कर सकते हैं इसले इतने दूर से बुलवा लिया अभी बस इसको दो मैना हमें ऑब्सर्वेशन में तरीके से सुधर जाएगे फिर इसकी पिन रिमूब करनी है यहां से बाद में हम देखेंगे अगर वो खुद उससे लेकर जाते हैं या फिर हम इससे अडॉप्ट करवाना है मेरे तीन बेटे हैं बड़े प्यारते मौने है बीच बाला बेटा है तो हम तो बच्चों की तर कल इसका आक्सिडन्ट हुआ था एक जेसी भी शायद इसके ऊपर चड़िये बदा रहे थे वहां के जो लोग थे और जबकि वो चड़ाई पर चड़ा था फिर बी इसके उपर गारी चड़ा थी उसमें इसका फीमर फ्रेक्चर है साथ जाथ इसके दूसरे पाम भी जखम और रहे इसका सर बतारे फ्राक्चर है इसका जो जॉइन्ट है ना पीमर वाला और तीबिया जो जो जॉइन्ट है वो सकता थक्र की वज़े से थोड़ा सा हील गया है ब्रॉब्लम यह ना कि पालंपूर में कोवर्ड के वज़े से भी बंद है आप फुर भी आज एक बार क किक मार के गिरा दिया होगा और उसका ये पोर्शन काफी बुरूज हो गया है गिरने के वज़े से और आखी भी सूझ गया है कुनाल नैनानी जी ने एमदाबाद से हमें कस्टमाइज मास बेजे है इसमें पीपल फाम का प्रिंट भी है लोगो और यहां पर गो वीगन लिखा है इसाइस तो आजाएगा ना मिरको बुछ रहा है और दिनेश का सवाल सा कि इसमें और प्रिंट है या है कि एकी है लोग ऐ कि इसे डॉग्स में भी करता है ना कि इस कलर का है क्या और और आए है क्या डॉग अभी यह स्टाइल चेंज हो गे जड़ा है ना बुल का रस्क्व जल्बशाओ असलोग यहां जूति वह सुब्स प्रिंट के जाता उसका के हुआ उसके पैर में बहा जादा था था जिए अज़ग जिए पाइब देखा और तुरंत आके नोने मिजे पताया और चंबी क्योंकि नजदी के हमने भेज दिया था उस ताइम पर और हाला कि मुश्किल था उसको पकड़ना वह बहात अग्रेसिव गयल था तो डाट गन वगर रह रही उसको बेगोश के आता और जिए पैर की रसी काट दी और उसका खाव बहुत ज्यादा था थानी बस बनमा शुरू हुआ था तो रसी से रगड बस लगी थी लेकिन अगर कुछ दिन और भी ते तो अच्छा गाव बन जाता उसको कि इस वहा हमारा सौल लोग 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 जी और नमिशा जी पोह को अ स्किन कंडिशन बहुत बुरा था यहां का कंटिनेस रें और बहुत तेम्परेचर डाउन था तब बीमार भी पड़े और मैंने एक ताम पर उमीद छोड दी थी ना बट नहीं मादा वो लोग एक दम फाइटर की तरह निकला है उसमें से तीन हमने आज एक डॉप को थेड से रेस्क्यू किया है इसको पहले हमने चंबी में देखा था और वहां हमको पता चला था कि इसको टीवीटी का इशू है हम उस ताइम तो प्रिपैर नहीं थे लेकिन हम दुबारा वहां गए इसको पकड़ने के लिए तब यहां मिली नहीं दो तीन बार फिर इस तरीके से हम गए तब भी हमें मिली नहीं आज हम वहां जाकर हमने सबसे पूछा कि ऐसी डॉग है तो उनमें से एक ने बताया कि यह जो डॉग है वो ठेड की है और तुरंत वहां गए जो इसका टूमर है वह चोटा ही है तो दो तीन बार के विंकृस्टीन से मैनेज किया जा सकता है और बाद में इसकी स्पेस सरजरी करके इसको आपे रिलीज कर सकते हैं वापस हमने एक बैल को रेस्क्यो किया था गगल से उसका फ्रंट लेग में फ्राक्टर है काफी जादा बहुत ज्यादा स्वेलिंग के वजए से कल हम एक बतानी पा रहे थे कि यह मैनेजबल है कि नह अपने चारो पैर में वजन लेकर खड़े होते हैं यह मैनेज नहीं कर सकते ना कि एक पैर उठा लिए आगे का और चल लिए जैसे डॉप में यूजिली पिनिंग सर्जरी और प्लास्टर और स्फिलंक क्यों वर्क करते हैं उनका वेट काम है वो एक पैर उठा के भी आराम जल्डी इसका आगे तो सीट कर पाएंगे अभी हम रहता है यहां से कॉल आथ है जिसके काम नहीं कर रहे है वो दिन पहले देखा तो यह यहां पड़ा हुआ था यह चल नहीं पा रहा था पहले तो यह खाने के लिए यह जंप कर जाता था इतना एक्टिव है यह बहुत अब हम लेंखे जाते हैं धागनाॉस करते है पूरा फिजिकल इग्जामीनेशन कर तो यह लग रहा है कि अधा इसके फ्रेक्चर है था कोई नहीं है ना शुलशन उसका मैंनेज नहीं कर सकते ना उसको अगर रिसेंट वा तो नो डाउट इसको पेन हो रहा होगा पहले तो तो शापूर बेजा हाला कि बड़े आनमल्स के लिए एक्स्रेय की सर्विस वहां पर भी अविलेबल नहीं है लेकिन वहां पर काफी एक्सपीरियंस सर्जेन आया हुए थे तो उन्होंने देख के बताया कि भई इसका शोल्डर डामेज है काफी बुरी तरीके से जो कि कर सकते हैं और अभी उसका उसे हिसाब से ट्रीटमेंट चल रहा है जो दूसरा बुलता जिसे हमने धरमशाला से रेस्क्यू किया था उसके पिछले पैर में फ्राक्चर था उसको भी हम शापूर लेके गये तो और वहां पर यह बताया गया कि उसका टेंप्रेरी स्प्लिं उसके बाद हम वहां गये थे एक डॉग रेस्क्यू करने जिसका पैर वायर ट्राप में फसा हुआ था बहुत ओपन अर्या होने के विजए से हम उसे कैच तो नहीं कर पाई लेकिन हम फिर भी वहां पर टाबलेट दे कर आएं कि अट-लिस कुछ दिनों के लिए उसका पैन म आएं के लिए नहीं है उसके लिए नहीं के पास तो रहीन है कि अट-खन गया ख़नेश्धी को बसे यहले ही आगे से पैरनी चल रही है और भी पर गेमार्म यहां पर बादा लेव ह्यारी और नहीं को इनी चल ठाएं जा धिन्यू है लिए भी वाले में के यह घून इता ब इस वाली को तो कुछ भी चोटने लगी है काफी फ्रेंडली भी है तो इसको तो हम सीधा अडॉप्शन में पुट करेंगे आज हमने गगल से एक डॉग रेस्क्यू किया है जिसको पीछे ट्यूमर का इश्यूमर का इश्यूमर तो एक दो डोस में ही ठीक हो सकता उसके बाद इसको पर बादे कर देंगे और वापस इसके अरेया में इसको रिलीज कर देंगे आज हम लोग स्कूटर और भिंडी की स्पेस सर्जिरी करने वाले हैं स्कूटर जिसका अंप्टेशन ने किया था उसका गाव पहले से बहुत जादा बैटर है जितना भी बचा है इसका स्क क्यों किया था जिसका पीछे का पैर थोड़ा सा कमजोर तो में डॉक्टर एजित ने बताया है कि इसका फ्राक्टर हुआ होगा लेकिन बहुत जागा डामेज नहीं था इसलिए चल तो पा रहा है थोड़ा बहुत वीक है पीछे का हिस्सा उसके लिए हम उसको सिरफ थैंक्स आपको नहीं बता कि आपके होने से हमारा कितना मनोबल बढ़ता है उमीद है कि हमारे होने से आपका मनोबल भी बढ़ता है